देखिए बड़ा सिंपल सा है, फिर से वैसा ही सवाल है। और पूछा है स्पीड ऑफ़ पार्टिकल क्या होगी, एक्स और वाई दिए हुए हैं। Speed of particle at time t. देखिए एक्स के एक्सप्रेशन से हम vx निकाल सकते हैं और vx हो जाएगा, इसको डिफरेंशिएट करिए थ्री अल्फ़ा टी स्क्वायर, और ऐसे ही vy निकाल सकते हैं जो हो जाएगा थ्री बीटा टी स्क्वायर। अब स्पीड का मतलब होता है वेलोसिटी का मैग्नीट्यूड, और वेलोसिटी का मैग्नीट्यूड यानी कि स्पीड जो होगी वो होगी under root of what v x square plus v y square. और देखिए डेफिनेटली जब आप इनको ऐसे रखेंगे तो थ्री और टी स्क्वायर तो कॉमन आ जाएँगे, अंदर बचेगा alpha square plus beta square, तो आंसर डी होना चाहिए।